आपने को पूछाए कि according to kolros Law the limiting value of the molar conductivity of an electrolyte A2B तो अपने को पुछाए कि की conductivity of electrolyte A2B अपने को ये दिया गया टू भी और अपने को अपने को पता होता हुता है कि जो मेटल दी गई होती है उसका ये तो हम लिखते ही हैं, अब हम क्या करते हैं, जितना A है, A के कितने molecule हैं, उतने, उसका multiply करते हैं, B के कितने molecule हैं, 1 है तो 1, तो ये अपना answer होगा, ये answer कौन से option में है, 4th में, तो 4th अपना answer होगा, answer कौन सा होगा, 4th, अगर मालों में समझा रहा हूं, let's जा हम पाई, A 3, B 5 होता, तो क्या होता, 3 lambda A, plus, plus, 5, lambda B, B minus, ऐसे होता है, ठीक है, तो अपने this question का answer कैसे होगा, A के 2 molecule हैं तो 2, फिर B के बने तो 1, तो और तकना answer होगा, झाह जब झाहा, इता होगी, भ्सकिता कैसे, ओूर क्या फ्ड़ 현 today, suburbs मुटछ़ में तो 1 अपना टूरिया में मना पती जा होगा, परका का बाद में तो बपता है, साथ EST करकार, तो 1 पना Safety